पीम किसान नहीं हो तो ना में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो यहाँ पे एक बड़ा अफडेट आया है और वो अफडेट क्या है वो भी मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कापिस सारे किसान भाई यहां पे कमेंट्स कर रहे हैं बार्मी इस्टॉल्मेंट को लेके कि कब तक बार्मी इस्टॉल्मेंट जो है हमारे अकॉइंट में आईगी तो उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था और यहां पर सिरी नरेंदर सिंग तोमर जी ने आपको पहले ही सूचित कर दिया है कि जो बार्म इस्टोर्मेंट है वो 17 अक्टूबर को जो है वो रिलीज होगी तो आपको बिल्कुल परिशान होने की जरूरत नहीं है यहां पर एक अपडेट और भी आगया है वह भी मैं आ उपन कर सकते हैं यहां पर जो जानकारी है वो आपको मिल जाएगी तो नीचे हम स्कॉल करेंगे स्कॉल करने के बाद में और थोला सा स्कॉल करेंगी और यहां पर आज सुबह सुबह मैं उठा तो यहां पर एक अपडेट आया है उसके बारे में आपको यहां पर बता देत यानि तीन मान किस्तों में जो है किसानों के अकॉंड में आता है यहां पर देख सकते हैं किसान इस रासी का उपियोग किड्स और जो किड्शी उत्पाद है पीज है यानि खाद है या तरी खरीदने में कर सकता है ठीक है उसके बाद में आपको और पताता हूं यहां पर भी लिगंत Halo कि मैं अचुके हैं यहां पे देखें किर्षी किसान कल्यान मंतराल Kara की सही भागता में मैदान यहां मेला मैदान भारती क इसी अनूसार दन व brewing हो दिल्ली संबंग सम्मेलन है कि पिर्धान मंत्री किसानवेंसे मिलेंगे जैसे लो जारी हो जाएगी तो आपको परिशान होने की जरूरत नहीं जो दो दिन और इंतिजार कर लीजिएगा दो दिन के बाद आपको यहां पर बार्मी इस्टॉल्मेंट का पैसा आपके अक्वाइंट में रिलेज हो जाएगा बिल्कुल गवराने की जरूरत नहीं है यहां पर यही अपडेट आया था आप देख सकते हैं 13 गंटे हुए इसको आ मेला ग्राउंड यहां पर सारा कुछ लिखा हुआ है नई दिल्ली में तो आपकी बार जो है रिलीज जो होगी बार्मी इस्टॉल्मेंट वो आपकी बार दिल्ली में करेंगे सिल्देश के प्रिधानमंत्री जी हैं वो आपकी बार दिल्ली में करेंगे क्योंकि पिछली ब माल का यहां पर अफडेट तो किशन भाई हो आशा करता हूँ आपको जानकरी अच्छे लगे और पशंद आयोगी मन में कोई कंफीजन ये कोई परेशान ही हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं आपकी यहां पर हैल करूंगा तो वाक्ती मिलते हैं आप से नेक वीडियो म देने वाद